हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। जैसे कि आप सभी को पता है आजकल क्या है, sainik school का दौर चल रहा है। सभी बच्चे देख रहे हैं क्या होगा वहाँ जाकर, जिनका नंबर आ गया वो ढूंढ रहे हैं हमारा डेली रूटीन क्या रहने वाला है, हम वहाँ पर किस टाइम जगेंगे, पढ़ाई कैसे होगी, क्या अलग होने वाला है। तो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कि जो हमारे sainik school होते हैं उनमें क्या जो डेली रूटीन होता है वो क्या होता है। अब हर sainik school का, क्योंकि 33 प्लस 23 यानी कि 56 sainik school है, सबके अंदर टाइमिंग थोड़ी डिफर करेगी, 5-10 मिनट किसी में जल्दी किसी में लेट, बट जो मिनिमम या एवरेज मैं बोलूं कि जो टाइमिंग्स रहने वाली है वो यही रहने वाली है जो मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ। ठीक है, इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि यस हमारे sainik school में हमारा ये रूटीन रहने वाला है, हम ऐसे फॉलो करने वाले हैं, इस टाइम हमारा ब्रेक होगा, ऐसे क्लासेज चलेंगी, वोट एवर जो भी होने वाला है सब कुछ मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर मैं सबसे पहले बात करूं कि जो हम सुबह उठते हैं तो उठने का टाइम क्या होता है, जैसे कि आप सभी को पता है वहाँ पे बहुत स्ट्रिक्ट रूल फॉलो करने पड़ते हैं। अगर रोल को, अगर हमारा सुबह अलार्म क्लॉक बज गया तो इसका मतलब हमें उठना ही होगा, बिगुल बजाया जाएगा, रिवेलिंग होगी 5 AM यानी कि सुबह के 5 बजे आपके लिए बिगुल बज जाएगा कि भाई उठ जाओ, तो आपको वहां पर उठना ही उठना है। वहां पे मम्मी नहीं होगी कि नहीं मम्मी मेरे को नहीं उठना, वहां पे तो बज गया तो बज गया, यानी कि 5 बजे सुबह के आपको उठ जाना है। ठीक है जी। फिर उसके बाद आप फ्रेशन अप होते हैं, वॉशरूम जाते हैं, जिसको नहाना है वो नहा लेता है। 5:30 बजे रोल ऑन होता है, यानी कि कॉल कर दिया जाता है कि आ जाइए ग्राउंड में। ठीक है, रोल ऑन होता है। Then 5:45 से आपकी पीटी स्टार्ट हो जाती है। पीटी वहां पर डेली बेसिस पे होती है, मैंने बताया वही डिफेंस वाला सारा का सारा रूटीन आपको वहां पर फॉलो करना होता है दोस्तों। 7 बजे हमारा होता है ब्रेकफास्ट, जिसके अंदर जिस बच्चे को ब्रेकफास्ट करना है, कुछ खाना है, पीना है, जो भी करना है अपना 7 बजे आप उन वहाँ पर कर सकते हो। जो हमारी अटेंडेंस है यानी कि क्लासेस हैं वहाँ पर 8 बजे एंट्री हो जाती है, यानी पीटी से जाने के बाद आप नहा वा के अपना ड्रेसन अप होके जो भी करना है सब 1 घंटे में आपको करना है। 8 बजे आपको उपस्थित हो जाना है क्लास के लिए। ठीक है जी। 8:15 से आपका पहला पीरियड चालू हो जाएगा, यानी कि फर्स्ट आपका जो पीरियड होगा वो 8:15 से चालू हो जाएगा। 9 बजे आपका सेकंड पीरियड चालू हो जाएगा, यानी कि 9 बजे आपका दूसरा घंटा जिसको हम हिंदी में बोलते हैं चालू हो जाएगा। 9 बजे सेकंड पीरियड स्टार्ट हो जाएगा। 9:45 पर तीसरा पीरियड चालू हो जाएगा और ये स्कूल टू स्कूल डिफर करेगा, ये बिल्कुल फिक्स नहीं है, किसी स्कूल में 45 पर, किसी में 50 पर, यानी कि 5-10 मिनट का डिफरेंस थोड़ा सा रहने वाला है, स्कूल टू स्कूल ये वेरी करेगा। ठीक है जी। अब 10:20 पे क्या होगा, हमारा फोर्थ पीरियड आ जाएगा एंड 11 AM पर हो जाएगा हमारा ब्रेक ब्रेक।
ब्रेक में आपको जो भी करना है, खाना पीना है या कुछ टी कॉफी वगैरह लेनी है, कुछ भी करना है या रेस्ट करना है, वो 11 बजे आपको मिल जाएगा। फिर 11:20 से यानी कि 20 मिनट का आपको रेस्ट मिलने के बाद आपको फिफ्थ पीरियड स्टार्ट हो जाएगा। फिर 12 बजे यहाँ से आपको पता चल रहा है कि one period will be of 40 minute, 40 minute का एक पीरियड रहने वाला है। सिक्स्थ पीरियड आपका 12 बजे स्टार्ट हो जाएगा। 12:40 पर फिर आपको ब्रेक मिलेगा, क्योंकि वो आपको 1-2 घंटे के बाद ब्रेक देते रहेंगे, क्योंकि सुबह 5 बजे से आप लगे हुए हो तो कंटिन्यू लगे रहोगे तो बॉडी वेरी नहीं करेगी, वो थकान मान जाएगी, तो वो आपको इसी उसमें ढालते चले जाएंगे धीरे धीरे। 1 बजे जो है वो आपका सातवां पीरियड चालू हो जाएगा, सेवन्थ पीरियड। 1:40 पर आपका एट्थ पीरियड मैं बोलूं तो चालू हो जाएगा, ठीक है। एट वन फोर्टी फाइव पर आपका लंच ब्रेक हो, लंच होगा। जैसे कि सुबह आप घर पे क्या करते हो, सुबह आप घर पे ब्रेकफास्ट करते हो तो ब्रेकफास्ट हो गया, फिर आपको ब्रेक मिला, उसमें आपको कुछ खाना है तो आप खा लेते हो। घर पर लंच का टाइम क्या होता है, 1 से 2 के बीच में होता है, तो ऐसे ही वहां पर 1:45 पे आपको लंच मिल जाएगा, यानी कि मैस में आपको खाना तैयार मिलेगा, जाके आपको खा लेना है, ठीक है। 3 बजे तक आपको रेस्ट करने का टाइम मिलेगा, लगभग 1 से 1.5 घंटे का आपको रेस्ट मिलेगा। और ये 1:45 पे ही लंच मिलेगा ऐसा नहीं है, 1:30 पे भी मिल सकता है, 2 बजे मिल सकता है, ये स्कूल टू स्कूल वेरी करेगा, ये एवरेज मैं आपको बता रही हूँ। 3 से 4 बजे के बीच बच्चों को जो भी करना है, सेल्फ स्टडी करनी है, अपना कोई गेम खेलना है, जो भी करना है, अपने लिए लाइब्रेरी में जाना है, अपना कुछ अलग से स्टडी करनी है, तो वो अपने लिए टाइम निकालना है, तो वो 1 घंटे का टाइम आपको मिलेगा। फिर 4:14 से आपका एनसीसी और गेम्स सब कुछ वहां पर होता है, एनसीसी भी होता है, गेम्स भी होता है, उसके लिए आपको बुलाया जाता है। फिर 5:20 से 6 बजे तक आपको जो भी करना है, बात इवनिंग वगैरह जो भी करना है। फिर आपका रोल ऑन होता है, यानी कि काउंटिंग होती है बच्चों की, ठीक है। 8 बजे आपका डिनर टाइम हो जाता है, रात के 8 बजे मिलेगा आपको खाना, फिक्स्ड टाइमिंग होता है, आधे घंटे का ही होता है। इसके बाद आपको अपना बेड लगाना ये सब करना होता है। 8:30 बजे आपको सोने की तैयारी करनी है। फिर 9 बजे किसी बच्चे को पढ़ाई करनी है, अपना कुछ काम करना है या टीवी देखना है, न्यूज सुननी है, जो भी बच्चे को करना है 9 बजे कर लेते हैं। रात के 10:30 बजे लाइट ऑफ हो जाती है। लाइट ऑफ होने का मतलब है कि बच्चों आपके सोने का टाइम हो चुका है, आप सो जाइए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर आपको प्रॉपर नींद का भी ध्यान रखा जाता है, आपके खेलने का भी ध्यान रखा जाता है, आपके रेस्ट का भी ध्यान रखा जाता है, साथ के साथ आपकी पढ़ाई का भी ध्यान रखा जाता है। अगर आपने नोटिस किया हो, इस रूटीन के अंदर आपके हर चीज का ध्यान रखा जाता है टाइम टू टाइम, ठीक है जी। तो ये होने वाला है आपका sainik school में जाने के बाद रूटीन। आप इस स्ट्रिक्ट रूटीन को फॉलो कर सकते हैं, जिसके अंदर इंजॉयमेंट भी होगा, गेम भी होगा, फन भी होगा और एजुकेशन भी होगी, ठीक है बच्चों। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आती रहूंगी। अगर आप भी बनना चाहते हैं sainik school का हिस्सा तो SD Campus चैनल से जुड़ना ना भूले। SD Sainik School channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।